नमस्षार दोस्तों नह hole से दोस्त अंकुर पयागी आपका फिर से मेरी चैनल पर स्वागत रहरत है जिसका नाम है डालक जर्याइडियад दोस्तों आज मैं आपके लिए कोठी का concept लेका है हूं और डुप्लेक्स का concept लेका है हूं जो देरा सुरी जिरिफपुर के अंतर रहेगा चंडी कडंबाला हाइवे पे और सेगेंड ऑप्शन यह है कि आपका इस्ट वी आईपी रोड पे आ रहे हैं मतलब फ्रंट में इसके वी आईपी रोड है और उसके सामने जो रहेगा गाजीपुर रोड जिसे इस्ट वी आईपी रोड कहते हैं उस लोकेशन में आपके लिए कोठिया लेका हूं आप मेरे बिलकुर राइट हैंड साइड देख सकते हैं अपना कोठियों का काम चल रहा है और लेफ्ट हैंड साइड पर यह आप देख सकते ह का कंसेप्ट है उसका 85 लेक है यह बहुत अच्छा नेगोशिबल है फिलाल हम रेट के उपर बातना करके लोकेशन को थोड़ा सा और बीफ करते हैं टोटल जो टाउंचिप आप देख रहे हैं यह 45 प्लस सेकर्ड के टाउंचिप हैं जिसके अंदर आपको प्लॉटिंग भ भी खाना चाहूंगा आप मेरे सामने जो ग्रिल देख रहे हैं यह सारा का सारा आपका पार्क एरिया रहेगा साथ के साथ कम्म्यूटी हॉल का एरिया यहां पर आजाएगा हमारी यह जो सुसाइटी है तीन फेसी के अंदर डिवाइड है जहां पर 45,000 रुपे भी रहने वाले हैं सोसाइटी बिल्कुल न्यू है कंस्ट्रक्शन इसके अंदर चली रही है देड़ से दो महिने के अंदर अंदर कोठी और डुप्लेक्सिस विलाज आपको यहां पर विलेबल मिल जाएंगे फ्रंट में इसके सारी उपन मार्केट आ जाती है जैसे डेली नी अब आप देखते हैं कि सारी मार्केट अविलेबल है ब्रैंच औरूम चंडी कडंबाला हाइवे पे अविलेबल है डी मार्ट आ जाता है बेस प्राइस हाजाता है मेट्रो आजाता है यह सिर्फ आपके वाकिन डिस्टेंस हो रहेंगे तो दोस्तों वीडियो को ज्यादा लंबा ना करके मैं आपको पिछे दिखा रहा हूँ आपने कोटी dimension जो इनकी 20 by 50 की dimension रहने वाली है front आपका काफी उपन रहने वाले गाड़ी की parking space दी हुई आपको front में 5 foot का आपका बन रहेगा water piping वग्यारा already हो चुगी है seaweed connection already हम दे चुके है front में हम चलते हैं एक बड़ी हम front से चलते हैं आईए इस टाइम हम अपने drying और dining के अंदर आचुके construction चल रहा है दोस्तों अभी मैं आपको दुबारा guide कर दू construction चल रहा है एंटर construction कोटी दिखा रहा हूँ front में आपको window provision और एक gate आपको front में और दिया हुआ है यहाँ पर अगर जो हम आए drying dining से हटके kitchen हमारे यहाँ बनने जा रहा है साथ के साथ दो rooms के set आपको दिये गए हैं जिन दो rooms के साथ आपको दो washroom भी अभी अभी लेबल रहेंगे fall filling इसको ठी के अंदर हम आपको करके देंगे back side पर आप देख सकते हैं आपका washing area, taps provision और यहाँ पर electrical provision आजाएंगे second washroom थोड़ा साथ हमने balcony के साथ attach करके दिया गया but option रखवा है अगर जो आप room के साथ directly connectivity देना चाहते हैं तो दे सकते हैं मैं आपको लेके चल रहा हूँ उपर stairs है stairs आपको connectivity उपर की दे रहे हैं और हाँ दोस्तों यहाँ पे तीन मंजिल नक्षा पास आपको मिलेगा अगर जो आप चाहें तो बना सकते हैं यह छोटी सी lobby दे दिगे हैं यह आप इसे store की तरह use कर सकते हैं then again यह वाला area आपको फिर से drying dining की तरह दिया गया है आप use कर सकते हैं fall ceiling उपर आजएगी साथ के साथ यह फिर से आपको kitchen set दिया गया है पिछे का area हमने थोड़ा open रखा हुआ है washroom आपको दिया गया है अगर जो आप इसे उपर तक भी लेके जाना चाहते हैं लेके जा सकते हैं सेकंड कोठी भी हमारी same यही नक्षा रहेगा दोस्तो तो दोस्तो यह था आपको एक कोठी का view मैं इक चीज और दिखा दूँ आपको front में भी हमारे विला और कोठी का concept चल रहे है तो यहां पर option अभी available है बट जादा नहीं है अगर जो आप इस तरिक्ती की planning कर रहे हैं अपना property की तो यह location बहुत best location रहने वाली है एक चीज और बताँगो मैं आपको इसी के back side पे जो आप इच्छे green area देख रहे हैं वो सारगा सारगा आपको 101 कड़गा laser valley पार के हां से बनने जा रहे हैं जो MC की approvals के साथ है तो अगर जो यह video आपको पसंद आई है तो दोस्तो फ्लीस like करिएगा share करिएगा और बीना channel को subscribe करिएगा दोस्तो मत जाईएगा तो मिलते हैं next video में नमश्या